नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar Anm 10709 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम anm 10709 भर्ती संबंधित आपको महत्वपूर्ण अपडेट देने वाले हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि कोर्ट केस के लिए अभी कितना दिन बचा है और कोर्ट केस अगर होगा तो क्या होगा, कोर्ट केस हुआ तो या इस भर्ती पर क्या प्रभाव पड़ेगा और संविदा और फ्रेश वाले जितने भी अभ्यर्थी हैं उनके लिए क्या खास अपडेट है और लास्ट डेट क्या निर्धारित की गई है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि लेटेस्ट अपडेट इसी तरह की आपको मिलती रहे, क्योंकि हम इस वीडियो के बाद आपको anm 10709 भर्ती संबंधित आपके लिए कुछ खास अपडेट लेकर आए हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं anm 10709 भर्ती से संबंधित। तो दोस्तों सबसे पहले anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में कोर्ट केस के लिए आपको केवल दो दिन का ही समय बचा है। अगर आप जितनी जल्दी कोर्ट में अपील दायर कर देंगे तो हो सकता है कोर्ट के माध्यम से इस भर्ती पर स्टे लागू हो जाए और इस भर्ती को आगे बढ़ाया जाए, और ये भी हो सकता है कि इस भर्ती को पुरानी नियमावली के आधार पर भी कोर्ट के माध्यम से आदेश जारी कर दिया जाए, क्योंकि इस भर्ती का जो प्रारूप था शुरू में वो काउंसलिंग का आधार था, लेकिन अब एग्जाम का आधार बना दिया गया है। ऐसे में आपके पास मात्र दो दिन का समय बचा हुआ है। जब आवेदन प्रक्रिया जारी हो जाएगी तो आप कोर्ट केस नहीं कर पाएंगे और हर हाल में आयोग हो सकता है दिसंबर या जनवरी माह में हर हाल में इस भर्ती के लिए एग्जाम की जो नोटिफिकेशन है उसको जारी कर दे। ऐसे में दोस्तों आप जितनी भी जल्दी हो सके कोर्ट में अगर anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में जल्द से जल्द कोई कार्रवाई चाहते हैं तो कोर्ट में अपील अगर दायर कर दें। तो दोस्तों <clears throat> एक बात तो इसमें क्लियर है कि anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में अब एग्जाम होना तय है और जो इस भर्ती की लास्ट डेट निर्धारित की गई है वो 22 तारीख निर्धारित की गई है। 22 तारीख को जो आवेदन पत्र का प्रारूप है उसको जारी कर दिया जाएगा और सभी अभ्यर्थी को आवेदन करने का मौका मिलेगा। तो दोस्तों इसी 22 तारीख के अंदर यानी दो दिन का आपके पास अभी समय बचा हुआ है। दो दिन के अंदर आप कोर्ट में अपील दायर दायर करके इस भर्ती पर अग्रिम कार्रवाई के लिए प्रेषित कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप एकजुट नहीं होंगे तो हो सकता है Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में एग्जाम के ही आधार पर पूरा हो। अगर इस भर्ती का जो नोटिफिकेशन है उसको जारी कर दिया जाएगा और अगर अभ्यर्थी इसमें ऑनलाइन आवेदन कर देंगे तो बीच में कुछ इसमें संशोधन नहीं होगा। फिर उसके बाद आयोग एक से दो महीने के भीतर इस भर्ती में एग्जाम की प्रक्रिया लागू कर देगा, क्योंकि हर हाल में इस भर्ती को जल्द से जल्द आयोग के माध्यम से पूरा किया जाएगा, क्योंकि चुनाव भी आने वाला है। चुनाव की जो प्रक्रिया होगी वो लगभग 2024 में होगी। ऐसे में आयोग का यही साफ साफ निर्देश है कि इस भर्ती को जल्द से जल्द पूरा किया जाए। लेकिन अगर कोर्ट केस हुआ तो क्या हो सकता है ये भी जान लीजिए। अगर इस भर्ती में कोर्ट केस हुआ तो इस भर्ती को हो सकता है काफ़ी दिन का समय लग जाए पूरा करने में, क्योंकि अगर किसी भी वैकेंसी को कोर्ट में जब पहुंचती है तो उस वैकेंसी की जो प्रक्रिया होती है वो लगभग दो से तीन साल तक हो जाती है। जैसे यूपी में वीडियो एग्जाम का हुआ था, इसमें 2019 में कोर्ट में अपील दायर की गई थी और लगभग 2022 में एग्जाम हुआ था। लगभग तीन साल बाद ऐसी प्रक्रिया निर्धारित की गई थी। हो सकता है अगर आप कोर्ट में अपील दायर करें तो अपील दायर होने के बाद लगभग आपको दो से तीन साल का इंतजार करना पड़ेगा कोर्ट का आर्डर आने के बाद। जब कोर्ट का आर्डर आएगा तो हो सकता है कोर्ट का आर्डर जो आए वो आपके पक्ष में आए या ना पक्ष में आए। अगर पक्ष में आया तो अच्छी बात है, ना पक्ष में आया तो हो सकता है फिर आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा। इसलिए अगर एक प्रकार से देखा जाए तो इस भर्ती को जल्द से जल्द आयोग का जो पूरा करने का निर्देश है वो एक प्रकार से छात्रों के हित में हो, होने वाला है, क्योंकि इसमें जो आरक्षण की प्रक्रिया लागू की गई है वो संविदा वाले अभ्यर्थियों के लिए भी लागू की गई है और फ्रेश वाले अभ्यर्थियों को भी लागू की गई है। अर्थात इस भर्ती में सभी को इक्वल कर दिया गया है। तो दोस्तों, अगर आप कोर्ट में अपील दायर करना चाहते हैं तो मात्र दो दिन के अंदर आप कोर्ट में अपील दायर कर सकते हैं और उस भर्ती की जो अग्रिम कार्रवाई है उसको रो-, उसमें रोक लगा सकते हैं। तो ये सबसे बड़ा सवाल है कि आप अगर इस भर्ती को रोकना चाहते हैं तो जल्द से जल्द कोर्ट के, कोर्ट के माध्यम से इस भर्ती को रोका जा सकता है। लेकिन अगर इस भर्ती में कोर्ट केस हुआ तो ये मान के चलिए ये भर्ती कम से कम दो से तीन साल तक डिले हो जाएगी। अगर दो से तीन साल तक डिले हुई तो anm 10709 भर्ती में जितने भी संविदा या फ्रेश वाले अभ्यर्थी हैं उनको दो से तीन साल बाद फिर जब नोटिफिकेशन आएगा तो उस नोटिफिकेशन के अनुसार उनकी प्रक्रिया निर्धारित की जाएगी।
लेकिन अगर इस भर्ती की जो संविदा वाले अभ्यर्थियों की अगर बात करें तो संविदा एनएम के जितने भी अभ्यर्थी हैं, इस भर्ती का जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है वो संविदा एनएम वाले अभ्यर्थियों का वही प्रारूप है। अर्थात 25 परसेंट जो आपको आरक्षण उस भर्ती में दिया गया था, इस भर्ती में भी 25 परसेंट का आरक्षण आपको मिलने वाला है। इसलिए अगर आप कोर्ट केस नहीं चाहते तो 25 परसेंट का जो आरक्षण का लाभ है उसको लीजिए। और उसके बाद अगर आपके पास जीएनएम का कोर्स है तो 10 परसेंट का आरक्षण आपको मिल जाएगा। अगर आपके बाद आ, पास बीएससी या एमएससी नर्सिंग का कोर्स है तो 15 परसेंट का आरक्षण आपको मिल जाएगा। तो एक प्रकार से देखें कि गवर्नमेंट के माध्यम से आपको टोटल 40 परसेंट का आरक्षण मिल रहा है। अगर 40 परसेंट का आरक्षण संविदा के छात्रों को इस भर्ती में मिल रहा है तो अगर 60 परसेंट में यानी 60 अंकों की परीक्षा में अगर आपने 20 परसेंट ही क्वेश्चन कर लिया तो 40 20 60 यानी आपका सिलेक्शन इस भर्ती में 100 परसेंट होना तय है। तो दोस्तों एक प्रकार से देखा जाए तो आप लोगों के लिए जितने भी संविदा एनएम के छात्र हैं उनके लिए ये वैकेंसी दोनों प्रकार से आ, होने वाली है, चाहे वो काउंसलिंग के आधार पर हो या मेरिट के आधार पर। दोनों का आधार जो बनाया गया है गवर्नमेंट के माध्यम से वो आरक्षण के लिए निर्धारित किया गया है, क्योंकि सरकार का जो निर्देश था कि संविदा एनएम को खास मौका दिया जाए, जो फ्रेश वाले अभ्यर्थी होंगे उनको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। तो एक प्रकार से देखा जाए फ्रेश के कैंडिडेटों को 40 परसेंट ऐसे ही आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, तो उन अभ्यर्थियों के लिए 40 परसेंट की जो प्रक्रिया है वैसे ही कम हो जाएगी। इसलिए दोस्तों इस भर्ती में संविदा एनएम का ही अब भी सिलेक्शन होने का चांस है। अगर इस भर्ती में आप कोर्ट केस नहीं चाहते तो जल्द से जल्द अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि इस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। नोटिफिकेशन जारी होने के बाद आवेदन प्रक्रिया पूरी की जाएगी और आवेदन प्रक्रिया पूरी होने के बाद आयोग जल्द से जल्द इस भर्ती में एग्जाम की तारीखों का ऐलान कर देगा, क्योंकि ये जो चुनाव है वो 2024 में है, तो हो सकता है इस भर्ती को अब जल्द से जल्द गवर्नमेंट के माध्यम से पूरा किया जाए। इसलिए दोस्तों आप देरी मत कीजिए, जो भी प्रक्रिया है उसको निर्धारित कर दीजिए कि आपको करना क्या है।